Hello guys, welcome to ExamView. Guys, पिछले तीन चार दिनों से आपके काफ़ी मैसेज और कमेंट आ रहे थे कि जो J B T D El Ed 2020 की काउंसलिंग है उसकी डेट क्यों नहीं आई। तो दोस्तों उसी के बारे में आज बात करेंगे कि आखिरकार बोर्ड जो है वो क्यों न्यू नोटिस जो है पब्लिश नहीं कर रहा है काउंसलिंग से रिलेटेड। तो गाइस, इसका जो सबसे पहला रीज़न है, जैसे कि आपको पता ही होगा कि अभी पिछले दिन इन कुछ दिनों पहले न्यूज़ आई थी कि हिमाचल प्रदेश जो है New Education Policy को इम्प्लीमेंट करने वाला जो देश का फर्स्ट स्टेट है वो बन गया है। तो दोस्तों ऐसा ही कुछ इस बार J B T D El Ed के सिलेबस में भी देखने को मिल सकता है कि जो न्यू चेंजेस आए हैं उनकी वजह से सिलेबस में भी कुछ चेंजेस होंगे। और साथ ही में एक न्यूज़ और है आपके लिए, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो दोस्तों वो न्यूज़ ये है कि अब चार साल में होगी बीएड, पुराने डिग्री धारकों को दो हज़ार तीस के बाद नहीं मिलेगी नौकरी। तो दोस्तों एक्चुअल में ये न्यूज़ है क्या, तो सबसे पहले आप इस न्यूज़ को पढ़ेंगे तभी आपको जो है वो सारी चीज़ें समझ आएंगी कि डीएलएड की जो काउंसलिंग है वो भी क्यों अभी तक रुकी हुई है। तो यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि बीएड और डीएलएड का पाठ्यक्रम बदलने को शिक्षा विभाग ने शुरू किया काम। तो दोस्तों जो हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो बीएड और डीएलएड यानी जेबीटी का जो सिलेबस है उसको चेंज करने की अभी तैयारियां शुरू कर चुका है, इसलिए भी वो कुछ उस वहाँ पे बिजी होने के कारण नोटिफिकेशन नहीं दे पा रहा है। तो ये न्यूज़ ये है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बीएड की डिग्री अब दो के बजाय चार साल में पूरी होगी। पुराने डिग्री धारक वर्ष 2030 तक ही शिक्षक की नौकरी के लिए पात्र माने जाएंगे। नए नीति के तहत जल्द ही कॉलेजों में फर्स्ट ईयर से एजुकेशन विषय को शुरू कर दिया जाएगा। यानी दोस्तों आप ग्रेजुएशन कर रहे हो तो साथ ही में आपको एक एक्स्ट्रा एडिशनल सब्जेक्ट जो है ऐड कर दिया जाएगा जिसका नाम होगा एजुकेशन। शायद ये नेक्स्ट ईयर तक इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। आगे देखिए, तीन साल तक कॉलेज और एक बार वर्ष की बाद में एजुकेशन विषय की पढ़ाई करने वालों को ही बीएड की डिग्री मिलेगी। यानी गाइस तीन साल तो आप ग्रेजुएशन में लगाओगे ही, उसी के साथ आपको ये एजुकेशन जो सब्जेक्ट है ये भी पढ़ना पड़ेगा और इसके अलावा एक साल आपको अलग से एजुकेशन विषय की जो एजुकेशन है वो लेनी होगी, तभी जो है आपको बीएड की डिग्री मिलेगी। तो अच्छा है, वैसे भी आपका एक साल जो है बच जाएगा, क्योंकि आपको पता ही है बीएड बीएड अब अगर आप ग्रेजुएशन के बाद करते हो तो आपको दो साल लगेंगे, बट अगर आप ड्यूरिंग ग्रेजुएशन करोगे तो उसके बाद आपको एक साल में डिग्री मिल जाएगी। नेक्स्ट आगे देखिए, New Education Policy के इस प्रावधान को लागू करने के लिए जल्द ही प्रदेश में बीएड और डीएलएड का पाठ्यक्रम भी बदला जाएगा। तो ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसके अलावा टैट पास करना भी अनिवार्य कर दिया गया है। अभी जेबीटी, टीजीटी और शास्त्री के पदों के लिए जो टैट है वो कंपलसरी है, बट आने वाले समय में स्कूल प्रवक्ता के लिए भी टैट ज़रूरी हो जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी बड़ी न्यूज़ है कि जो स्कूल प्रवक्ता होते हैं उनके लिए जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है वो कंपलसरी हो जाएगा। और इसी के लिए टीजी टीजीटी, एलटी और शास्त्री के पदों पर भर्ती जो है वो शुरू हो गई है। ये तो आप सभी को पता ही होगा, आपने पहले ही अदर वीडियोस देख ली होगी। अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट में बता दीजिए, हम वो न्यूज़ भी आपके लिए लेके आ जाएंगे। तो देखिए, शिक्षा विभाग में टीजीटी, एलटी और शास्त्री के पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। शिक्षा विभाग ने टीजीटी भाषा अध्यापकों और शास्त्री के पद भरने के लिए बैच वाइज भर्ती के लिए जिला अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। तो दोस्तों I hope आपको ये सभी चीज़ें पसंद आई होगी और आपको आपके क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया होगा कि जेबीटी डीएलएड की जो नेक्स्ट काउंसलिंग है उसकी डेट क्यों नहीं आ रही है। तो दोस्तों ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ही दिनों में नोटिफिकेशन आ जाएगी। वैसे मैंने आपको जो कहा था कि मंडे तक आ जाएगी, वो पिछले साल के बिहाफ पर कहा था, क्योंकि पिछले साल जो वो 10-11 दिन के अंदर ही स्पोर्ट्स कैटेगरी की काउंसलिंग के बाद, यानी कि उसकी डेट आने के बाद ये अदर कैटेगरी की भी नोटिफिकेशन आ गई थी। तो थोड़ा सा वेट कीजिए, जल्दी आपको बोर्ड की वेबसाइट पे खुशखबरी देखने को मिलेगी। तो धन्यवाद, जय हिंद।